इस खट्टे मीठे नमकीन के लिए हम छः टेबलस्पून शुद्ध देसी घी गरम करेंगे। तो घी गरम हो गया है, अब इसमें 75 ग्राम मखाना को फ्राई करेंगे। और मखाना हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये हल्का सा गुलाबी ना हो जाए। और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। तो मखाना हमारा तल गया है, अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम पीनट को डालेंगे। तो यहाँ हम 500 ग्राम पीनट का प्रयोग करेंगे। इसे हम फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो देखिए पीनट हमारा गुलाबी हो गया है। अब इसे हम छान लेंगे। सारे नमकीन को हम टिश्यू पेपर पे छान के रखेंगे, जिससे एक्स्ट्रा घी या ऑयल अपने आप सोख ले। और 150 ग्राम काजू हम खोल कर दो पार्ट में करके इसे डीप फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। तो काजू हमारा गुलाबी हो गया है, अब इसे हम छान लेंगे। इसमें हम 50 ग्राम बादाम डालेंगे। तो बादाम हमारा हल्का सा ब्राउन हो गया है, अब इसे हम छान लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको हम डीप फ्राई नहीं करेंगे। अब इसी घी में हम 100 ग्राम किशमिश को डीप फ्राई करेंगे। घी में किशमिश जाने से वो अपने आप फूल जाएगा और इसके फूलने पे हम किशमिश को घी से निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। तो देखिए किशमिश हमारा फूल रहा है, अब इसे छान लेंगे। एक कढ़ाई में हम ऑलिव ऑयल गरम करेंगे और यहाँ हम 500 ग्राम flatten rice, it means कि पोहा लेंगे। इसे हम थोड़ा थोड़ा पार्ट में फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करके इसका ऑयल एक्स्ट्रा निकाल लेंगे और एक टिश्यू पेपर लगे हुए प्लेट में इसको हम छान लेंगे। ऐसे ही हम पूरे 500 ग्राम पोहे को थोड़ा थोड़ा करके तल लेंगे और तल कर इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकाल कर इसे छान कर टिश्यू पेपर पे ही रखेंगे, जिससे एक्स्ट्रा ऑयल टिश्यू पेपर सोख ले और बहुत ऑयली न बने। इसमें हम 100 ग्राम कॉर्नफ्लेक्स डालेंगे।
और गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर लेंगे जिससे ये अच्छे से फूल जाए। हमारा कॉर्नफ्लेक्स तल गया है। ऐसे ही हम 100 ग्राम कॉर्नफ्लेक्स को तल लेंगे। तली हुई सामग्री को हम पेपर लगे हुए बाउल में रखेंगे। अब टर्न बाय टर्न हम मिक्सिंग बाउल में पहले पोहा को डालेंगे। सारे पोहे को हम मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो देखिए कितना ऑयल हमारा टिश्यू पेपर सक किया है। अब टिश्यू पेपर को हम साइड करके हटा देंगे। इसमें हम कॉर्नफ्लेक्स को डालेंगे, ड्राई फ्रूट्स को डालेंगे। कुछ बादाम हमने पीसेस फाइनली चॉप कर रखे हैं, उसे अलग से मिक्स कर लेंगे।
तो हम पोहा, ड्राई फ्रूट्स और कॉर्नफ्लेक्स को मिक्सिंग बाउल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें स्पाइस ऐड करेंगे। तो हम इसमें one teaspoon sugar powder, one and half teaspoon Kashmiri लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च तीखा नहीं होता है और बहुत ही सुंदर कलर आता है, तो इसका प्रयोग हम कर रहे हैं। वन टीस्पून सॉल्ट और one and half teaspoon chaat masala, half teaspoon roasted cumin powder, भुना हुआ जीरा पाउडर, वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर। अब इन सब सामग्रियों को हम मिक्स कर लेंगे। और टेस्ट में नमक अगर कम हो तो आप नमक अपने स्वादानुसार ज़्यादा और कम कर सकते हैं। इसमें हम काला नमक डालेंगे हाफ टी स्पून। अब इन सब सामग्रियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारा नमकीन रेडी है। अब इसमें कुछ पीसेस हमने बादाम के बारीक चॉप कर रखे थे, उसे भी इसमें ऐड कर लेंगे। तो हमारा एकदम लाजवाब नमकीन तैयार हो गया है। अब इसे हम एयर टाइट कंटेनर में पैक कर देंगे और इस नमकीन को हम दो मंथ तक स्टोर करके खा सकते हैं। बहुत ही यमी लगता है। तो इसे आप टी टाइम स्नैक्स कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है। इसे बच्चे भी पसंद करते हैं, बूढ़े भी पसंद करते हैं, नौजवान पसंद करते हैं। तो दोस्तों, इस रेसिपी को खुद बनाइए और लाइक करिए मेरी रेसिपी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में इस रेसिपी को शेयर करिए जिससे मेरी रेसिपी सबको मिल सके।